Hi guys, welcome to our YouTube channel the real investment. Amber enterprises इस स्टॉक के अंदर आज भारी गिरावट देखने को मिली। इसके पीछे की ऐसी क्या वजह रही जिसकी वजह से स्टॉक अच्छे रिजल्ट लगने के बाद भी गिरावट दिखाने लगा है, जबकि मैंने इसका कंपैरिजन डिक्सन टेक्नोलॉजी स्टॉक के साथ किया था कि Amber Enterprises ये स्टॉक नेक्स्ट डिक्सन टेक्नोलॉजी आपको बनते हुए देखने को मिलेगा। फिर ये सिचुएशन ऐसी बनते हुए क्यों देखने को मिल रही है, ये हम कैंडल स्टिक के हेल्प से जानेंगे और साथ ही साथ मैं आपको वो लेवल्स भी बताऊंगी। अगर स्टॉक गिरा तो किस लेवल तक गिर सकता है, अगर यहाँ से उसने कमबैक किया तो ये स्टॉक कहाँ टच कर सकता है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। तो वीडियो को कहीं से भी स्किप ना करिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी स्टॉक का आज का परफॉर्मेंस। जब से स्टॉक की स्टार्टिंग हुई है, मतलब मार्केट ओपन हुआ, तब से स्टॉक के अंदर गिरावट बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रही है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी फाइनेंशियल ट्रेड के बारे में। फाइनेंशियल ट्रेड देख सकते हैं आप, मैंने पहले 2017 से लेकर 2020 तक का आपको बताया था। तब देख सकते हैं स्टॉक का परफॉर्मेंस जो था रेवेन्यू वाइज अपवर्ड ट्रेंडिंग देखने को मिल रहा था 3.97 का, और जो इसकी प्रॉफिट थी वो भी हाई देखने को मिल रहा था 0.16 का। तब हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि इससे भी कई गुना ज़्यादा अच्छा 2021 का यहाँ पर रिजल्ट लगते हुए आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पर स्टॉक यहाँ पर नीचे की ओर देखने को मिल रहा है आपको 3.06 थाउजेंड करोड़ का इसका रेवेन्यू देखने को मिल रहा है और इसकी प्रॉफिट देखा जाए तो 0.08 थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का देखने को मिल रहा है। यानी कि इसलिए इसके पिछले साल के जो प्रॉफिट्स है वो आधा लगभग प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है। फाइनेंशियल ट्रेड के हिसाब से देखा जाए तो ये एक बात आपको देखने मिलेगी, क्योंकि रिजल्ट्स जो थे, अगर आपने ध्यान से मैंने बताते समय रिजल्ट्स जब आपने देखे होंगे तो आपको एक बात पता चली होगी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर Amber Enterprises स्टॉक के रिजल्ट्स अच्छे लगे, लेकिन ईयर बेसिस पर बात की जाए ना, पिछले साल की बात की जाए इसके ऊपर, तो यहाँ पर थोड़े से इसके रिजल्ट्स में कमतरता हमें देखने को मिल रही है। तो ये एक इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को आपको मिल रहा है, जिस वजह से स्टॉक नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है कि ईयर ऑन बेसिस पर इसके अंदर जो कमतरता देखने को मिल रही है, इस वजह से भी स्टॉक में लोग इसके अंदर सेलिंग की क्वांटिटी बढ़ाते हुए देखने को मिल रहे हैं। लेकिन इसके अंदर आपको कोई भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आप जब स्टॉक अच्छे परफॉर्मेंस देने लगा है तो आगे के भी इसके परफॉर्मेंस अच्छे ही आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि एक साल के अंदर जो स्टॉक ने पिकअप उठाया है और स्टॉक जो ग्रोथेबल मूवमेंट्स दिखा रहा है, तो आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर आपको बिलीव करना चाहिए, ना कि उसके पिछले साल जो गलती हुई और जो स्टॉक में गिरावट देखने को मिली उसके ऊपर से आपको जज नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी मैं इसके बारे में return on capital equity and return on equity के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये दोनों के अंदर आपको कमतरता देखने को मिल रही होगी ड्यू टू कोविड नाइन्टीन इम्पैक्ट। तो ये कोविड नाइन्टीन के इम्पैक्ट की वजह से यहाँ पर एक सिचुएशन बनते हुए देखने को मिल रही है नेगेटिव भरी। नेक्स्ट लेवल पर लेकिन जो फाइनेंशियल ट्रेडिंग के लिए फंडामेंटली जो बातें काफ़ी मायने रखती है तो वह काफ़ी बातें यहाँ पर अच्छी देखने को मिल रही है। जैसे कि आप रेवेन्यू देख सकते हैं, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर मैं आपको बात कर रही हूँ, जैसे कि आप रेवेन्यू देख सकते हैं 22 परसेंट से बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। ईबीटा देख सकते हैं आप, यहाँ पर 24 परसेंट से बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ आप प्रॉफिट आफ्टर द टैक्स भी देख सकते हैं, यहाँ पर 22 परसेंट से बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। तो और क्या चाहिए होता है Stocks के अंदर आपके लिए। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर बताना चाहूँगी मैं आपको, जो कि इसकी कैंडल स्टिक के बेसिस पर भी आपको लेवल्स बताऊंगी। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि स्टॉक के ऊपर कोई भी रेड फ्लैग नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है। एंट्री पॉइंट यहाँ पर बेस्ट देखने को मिल रहा है और अभी तो ये गिरावट होने जा रही है स्टॉक के अंदर, तो आपको इसके ऊपर और भी क्वांटिटी खरीदनी चाहिए, क्योंकि इस लेवल पर स्टॉक आपको गिरते हुए देखने को मिल रहा है, वहीं आपको अपॉर्चुनिटी भी बनते हुए देखने को मिल रही है स्टॉक के अंदर, क्योंकि ये स्टॉक कमबैक आपको बहुत ही जल्द करते हुए देखने को मिला है। इसके अंदर ज़्यादा कुछ गिरावट होती हुई आपको देखने को नहीं मिलेगी। सो ये एक अपॉर्चुनिटी आपके लिए बनते हुए देखने को मिल रही है। डिविडेंड वाइज ये स्टॉक उतना अनअट्रैक्टिव यहाँ पर देखने को मिल रहा है, लेकिन रिटर्न एफडी से ज़्यादा यहाँ पर जनरेट करते हुए स्टॉक देखने को मिलता है। नेक्स्ट लेवल पर यहाँ पर आप बात कर लेते हैं, अपने मेन फोकस कर लेते हैं जो लेवल्स हैं। तो मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी, जब रिजल्ट्स लगा था तब का ये स्टॉक का परफॉर्मेंस है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर ग्रीन कैंडल्स आपको देखने को मिल रही हैं जो कि अपवर्ड डायरेक्शन में, और उसके बाद से स्टॉक के अंदर यानी कि आज गिरावट भरी मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है। अगर आप ये मोमेंटम देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक बात पता चलेगी, जो स्टॉक का लेवल है 2766 का यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर एक लाइन आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगी मैं, ये जो लाइंस होते हैं ऐसे एक पीक से यहाँ पर एंड ये लाइंस ड्रॉ की होती है, जो कि मैं आपको पीसी पर बता देती थी, लेकिन अभी मैं फ़ोन पे रिकॉर्ड कर रही हूँ तो इसलिए आपके लिए बताना पॉसिबल नहीं होगा। तो एक लाइंस यहाँ पर जनरेट होती है, तो यहाँ से आपको लेवल्स पता चल जाते हैं कि स्टॉक कितने हद तक आपको गिरते हुए देखने को मिलता है। तो ये जो लाइंस होते हैं उसके बेसिस पर मैं बताना चाहूँगी, अगर स्टॉक ये जो आपको एक लाइन दिख रही है इससे भी अगर नीचे के लेवल को जाते हुए देखने को मिलेगा तो ये स्टॉक आपको 2500 तक के लेवल्स दिखा सकता है। अगर इसके अंदर गिरावट हुई तो भी 2500 तक के लेवल्स आपको दिखा सकता है। अगर ये स्टॉक ने यहीं से ही कमबैक किया तो ये स्टॉक आपको नेक्स्ट लेवल पर 2800 तक के लेवल्स आपको टच करते हुए देखने को मिलेगा। अब नेक्स्ट लेवल की यहाँ पर के चार्ट पे मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी, ये जो स्टॉक में आप देख सकते हैं एंडिंग यहाँ से लगातार रेट इसमें हुई, मैं मानती हूँ कि यहाँ पर गिरावट होती हुई, लेकिन लास्ट का मोमेंटम देख सकते हैं आप, कैंडल देख सकते हैं यहाँ पर, जो कि एक चांस बता रही है। यहाँ पर एक बात देखने को मिल रही है कि स्टॉक यहाँ से कमबैक करेगा। तो यहाँ पर 99 परसेंट कमबैक स्टॉक के मोमेंटम बनते हुए देखने को मिल रहे हैं, ना कि गिरावट वाले स्टॉक के। तो यहाँ पर से अगर कमबैक बना तो 2800 तक के स्टॉक यहाँ पर लेवल्स आपको दिखाते हुए देखने को मिल सकता है और वर्टेलिटी इसके अंदर कायम रहेगी, अप्स एंड डाउन्स आपको देखने को मिलेंगे स्टॉक के अंदर। तो ये एक बात आपको जो लेवल्स है वो पता चल जाएंगे तो मैंने आपको बता दिए, लेकिन आपको स्टॉप लॉस भी यहाँ पर मेंटेन कर कर रखना चाहिए। अगर स्टॉक गिरा तो आपको और अच्छे लेवल मिल जाएंगे इसके अंदर बाइंग करने के लिए, और स्टॉक यहाँ से मेरे ख्याल से तो कम बैक करते हुए आपको देखने को मिलेगा। सो ये जो बातें थी कुछ आपको ध्यान रखनी चाहिए। So thank you so much.